जय श्री राम दोस्त, आप सभी का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। आज का जीएस के सीरीज का पहला प्रश्न है कि राज्य अलंकरण में ठाकुर प्यारेलाल सिंह पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, सामाजिक क्षेत्र, सहकारिता, लोक कला, कृषि। एक ऑप्शन इनमें से सही आंसर है। अगर आप इसका सही आंसर जाता जानते हैं तो ए बी सी डी लिखकर कमेंट करेंगे और आप बीस में कितना प्रश्न सही करते हैं वो बिल्कुल बताएंगे। पिछले भाई में कमी, पिछले वीडियो में कमेंट कर रहे थे कि बीस में बीस आप हम बना रहे हैं। अब देखेंगे कि इस वीडियो में आप कितना कमेंट करते हैं, फिर हम डेली नए नए क्वेश्चन लाते जाएंगे, लेवल भी बढ़ता जाएगा। ठीक है दोस्त, तो इसका सही आंसर आशा करते हैं आपने कमेंट कर दिया होगा। इसका सही आंसर है सहकारिता, बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। तीसरा प्रश्न है अगला प्रश्न की यहाँ पर कि छत्तीसगढ़ में होली के अवसर पर कौन सा गीत गाया जाता है? होली के अवसर पर कौन सा गीत गाया जाता है? तो होली के अवसर पर जो गीत गाया जाता है उसे हम लोग कहते हैं फाग गीत, क्योंकि ये जो होली होता है ये कब होता है? ये होता है फाल्गुन महीना में, जो कि हिंदू हिंदी पंचांग का अंतिम महीना होता है। लेकिन इस ऑप्शन में तो फाग गीत है नहीं, तो सही आंसर कौन सा होगा? आप कमेंट आशा करते हैं कर लिए होंगे। इसका सही आंसर क्या है? आपको एक मिनट में एक क्वेश्चन रहेगा, आपको उतने समय में आपको कमेंट करना है। अगर एक मिनट मैं देता हूं तो आपको ज्यादा हो जाएगा, तीस सेकंड आपको मिलेगा क्वेश्चन का आंसर देने के लिए। बिल्कुल आप तीस सेकंड में आंसर आप करेंगे तो दस मिनट में पूरा का पूरा क्वेश्चन हम कवर कर लेंगे कि बीस में बीस प्रश्न होगा। तो आशा करते हैं इसका आंसर आपने कमेंट किया होगा। इसका सही आंसर है दहकी गीत गाया जाता है छत्तीसगढ़ में। अगला है अगला छत्तीसगढ़ का प्रसिद्ध रासलीला है। रासलीला, राम भगवान का तो मूर्ति इतना हंसमुख है और रामलीला आपने सुना होगा, लेकिन आपको छत्तीसगढ़ का प्रसिद्ध रासलीला कौन सा है? गम्मत, ककसार, रहस, बिल्मा। चलते हैं, आपने इसका सही आंसर हालांकि कमेंट कर लिया होगा, तो इसका सही आंसर है सी ऑप्शन है। इसका तीसरा का सी ऑप्शन सही आंसर है। अब है चौथा आपका प्रश्न की छत्तीसगढ़ राज्य के प्रसिद्ध, छत्तीसगढ़ राज्य की प्रसिद्ध कुटुमसर गुफा किन शैलों से निर्मित है? कुटुमसर गुफा जो कि बस्तर में है, ये ये कुटुमसर गुफा में जो है वो क्या है? बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, ग्रेनाइट और संगमरमर। तो इसका सही आंसर क्या आएगा? इसका सही आंसर आएगा मेरे हिसाब से यहाँ पर चूना पत्थर सही आंसर है। कौन सा ऑप्शन? चूना पत्थर से सिलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट चूना पत्थर से बना है। अगला आपका पांचवा प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ का प्रथम जीव मंडल राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? प्रथम को बताना है, प्रथम स्थित है, कहां स्थित है छत्तीसगढ़ का पहला, पहला को आपको बताना है। ठीक है, पहला को बताना है प्रथम जीवमंडल राष्ट्रीय उद्यान। ये सेम इसी प्रकार पूछा गया है क्वेश्चन को, इसलिए हमने लाया डाला हुआ हूं। और इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर आपने कमेंट कर लिया होगा। इसका सही आंसर है कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान, जो कि बस्तर में है। ये ऑप्शन इसका सही आंसर होगा।
अगला प्रश्न है कि भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के कारण घटी थी? ये ओवरऑल इंडिया जीके के है, क्योंकि छत्तीसगढ़ पुलिस में आपका सीजीजीएस के, इंडिया जीएस के, साइंस के, कंप्यूटर से, ये सभी से प्रश्न आने वाले हैं। तो इस प्रश्न का सही आंसर आशा करते हैं आपने कमेंट कर दिया होगा। इसका सही आंसर होगा मिथाइल आइसोसाइनाइड। ये भोपाल में घटा था उन्नीस सौ चौरासी में और भोपाल गैस त्रासदी कहते हैं मिथाइल आइसोसाइनाइड के कारण ये हुआ था। अगला है साइंस के प्रश्न की भोजन की ऊर्जा सो, भोजन की ऊर्जा को मापा जाता है, भोजन की ऊर्जा में मापा जाता है। तो भोजन की जो ऊर्जा होता है उसे किसमें मापा जाता है? कैलोरी, सेल्सियस, केल्विन, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आला जानते हैं कि आपने कमेंट कर लिया होगा। तो इसका सही आंसर है ए ऑप्शन। आप पूरा का पूरा कैलोरी आंसर में कमेंट नहीं करते हैं, लेकिन ए बी सी डी आप जरूर आंसर कमेंट कर सकते हैं। सात का क्या आंसर होगा तो ए, इस प्रकार कमेंट आप करेंगे। अगला है कि ध्वनि की तीव्रता की एसआई मात्रक क्या है? ध्वनि की जो एसआई मात्रक है वो क्या है, आपको कमेंट करना है, जैसे कि डेसिबल, न्यूट्रन, हर्ट्ज, टेस्ला। तो चलते हैं, इसका सही आंसर आपने कमेंट कर लिया होगा। आपको क्वेश्चन मैं पढ़ता हूं तो आपको आंसर यहाँ पर ए बी सी डी आप कमेंट कर देना है। जब तक मैं कुछ थोड़ा सा और बोलता हूं तो आपको कमेंट कर देना है। इसका सही आंसर है डेसिबल, ये ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला है छत्तीसगढ़ से प्रश्न की छत्तीसगढ़ में हीरे का खान कहाँ है? हीरे का खान, हीरे का खान छत्तीसगढ़ में कहाँ है? जैसे कि देवभोग, करकाभाट, सिरगिट्टी बिलासपुर, बोराई दुर्ग। ये करकाभाट कहाँ है? तो ये बालोद में है। सिरगिट्टी कहाँ है? तो ये बिलासपुर में है। बोराई कहाँ है? तो दुर्ग में है। देवभोग कहाँ है? तो गरियाबंद में। तो गरियाबंद में पाया जाता है। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। कौन सा ऑप्शन? ए ऑप्शन सही आंसर होगा। अगला दसवां प्रश्न है कि चूना पत्थर किस, किस उद्योग में काम आता है? चूना पत्थर किस उद्योग में काम में आता है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, बिजली, सीमेंट, हीरा, ताप विद्युत। तो चूना पत्थर किसमें प्रयोग किया जाता है आप जानते होंगे, बिजली और ताप विद्युत में तो कोयला चलता है, तो ये दो तो सही नहीं होगा। एक तो होगा हीरा या तो सीमेंट। तो हीरा में तो भाई चूना पत्थर का हीरा, हीरा में क्या काम रहेगा? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? C option, sorry B option cement इसका सही आंसर हो जाएगा, सीमेंट। अगला आपका ग्यारहवां प्रश्न है भारत के जीएस का और भारत का सबसे बड़ा झील, सबसे बड़ा झील न कि मीठे पानी का, खारे पानी का, तैरता झील, इस टाइप का नहीं पूछा हुआ है, सीधे भारत का सबसे बड़ा झील कौन सा है? तो सबसे बड़ा झील है, सही आंसर आपको कमेंट करना है। तब तक मैं ये कहाँ कहाँ है ये बता देता हूँ। जैसे कि चिल्का झील कहाँ है तो यह है उड़ीसा में, नैनीताल कहाँ है तो उत्तराखंड में।
सांभर झील कहाँ है? तो रा, राजस्थान में। और ये शीश राम झील मेरे को भी नहीं याद आ रहा है कि ये कहाँ है, लेकिन ये तीन झील कहाँ है वो पता है। चलते हैं, इसका आंसर आपने कमेंट कर लिया है तो इसका आंसर है बी ऑप्शन सांभर झील, सबसे बड़ा झील है वो भारत का। अगला है विश्व का सबसे छोटा महासागर बताना है आपको। महासागर, सबसे बड़ा महासागर तो सभी लोग जानते होंगे, आशा करते हैं अगर आप हमारे साथ डेली जुड़े रहते हैं कंटिन्यू तो आप बिल्कुल जानते होंगे। सबसे बड़ा महासागर है प्रशांत महासागर। और इस क्वेश्चन का सबसे छोटा महासागर कौन सा होगा? सबसे छोटा महासागर है आर्कटिक महासागर। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। तो बारह प्रश्न हो चुके हैं। अगला है तेरहवां प्रश्न, ठीक है आपका, कि मलेंगर नदी का उद्गम, मालेंगर नदी का उद्गम कहाँ है? आपको पूछते रहते हैं हसदेव नदी का उद्गम, महानदी का उद्गम, शिवनाथ नदी का उद्गम, पैरी नदी का उद्गम। अब आपको बताना है मलेंगर नदी का उद्गम कहाँ है। अबूझमाड़ की पहाड़ी, सॉरी बलाडीला की पहाड़ी, अबूझमाड़ की पहाड़ी, केसकाल घाटी, झोराम घाटी। एक ऑप्शन सही है, इसका आंसर आप कमेंट करेंगे तो इसका आंसर आप कमेंट कर लिए होंगे। इसका सही आंसर है पहला ऑप्शन बैलाडीला की पहाड़ी। चलते हैं अगला प्रश्न है आपका, छत्तीसगढ़ के वर्तमान मुख्य सचिव कौन है? छत्तीसगढ़ के वर्तमान मुख्य सचिव कौन है और किस क्रम के हैं? पहला यहाँ पर ऑप्शन में दिया हुआ अरुण कुमार, डॉक्टर रमन सिंह, श्रीमती रेणु जी पिल्लाई, अमिताभ जैन। तो चारों ये सभी कोई ना कोई पद में पदस्थ हैं और छत्तीसगढ़ के वर्तमान मुख्य सचिव है अमिताभ जैन। और ये कौन है? डॉक्टर रमन सिंह, छत्तीसगढ़ के बीजेपी से पहले मुख्यमंत्री है, बीजेपी के तीन साल के मुख्यमंत्री है बीजेपी पार्टी से और छत्तीसगढ़ के। अरुण कुमार जो है पहले मुख्य सचिव है, अरुण कुमार पहले मुख्य सचिव, और रेणु जी पिल्लाई जो है ग्यारहवें नंबर के मुख्य सचिव है, और अमिताभ जैन जो है बारहवें नंबर के मुख्य सचिव है, और वर्तमान में भी अमिताभ जैन ही मुख्य सचिव है। अगला पंद्रहवां प्रश्न है कि मुख्यमंत्री है अभी वर्तमान में विष्णुदेव साय जी के द्वारा किस स्थान पर सर्प विज्ञान केंद्र खोलने का, सर्प विज्ञान केंद्र खोला जाएगा? सर्प विज्ञान केंद्र खोलने की घोषणा किया है तो किस स्थल पर है? नागपुरा दुर्ग, तपकरा जसपुर, तपकरा जसपुर, बारसूर दंतेवाड़ा, मटनार बस्तर। तो एक ऑप्शन इनमें से सही आंसर है और इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है बी ऑप्शन तपकरा जसपुर। इसे छत्तीसगढ़ का नागलोक भी कहा जाता है, तपकरा जसपुर को छत्तीसगढ़ का नागलोक कहा जाता है। ठीक है दोस्त, तो चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है भैरमगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में है? भैरमगढ़, आपको लगता होगा भोरमदेव और भैरमगढ़ ये दोनों वन्य जीव अभ्यारण्य है, ओके, और दोनों अलग अलग जिले में है। जैसे कि भोरमदेव कहाँ है तो कवर्धा में, भैरमगढ़ कहाँ है तो बीजापुर में। तो सही आंसर क्या आ जाएगा? बीजापुर। और धमतरी में कौन सा अभ्यारण्य है? तो धमतरी में क्या है? सीता नदी अभ्यारण्य।
अगला सोलवा सोलवा प्रश्न सॉरी सत्रहवां प्रश्न है कि प्रसिद्ध घड़घड़ी जलप्रपात किस जिले में है? ये लगभग 100 मीटर से कितना मीटर है? लगभग 140 फीट ऊपर है ये। 140 फीट ऊंचाई से ऊंचाई है इस जलप्रपात का। अभी हाईलाइट हुआ है अभी ये बहुत ही। तो ये जलप्रपात किस जिले में है? यहाँ पर जलप्रपात घड़घड़ी जलप्रपात किस जिले में है? बस्तर, गरियाबंद, नारायणपुर, सुकमा। इसका सही आंसर है गरियाबंद। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। क्या आंसर होगा? गरियाबंद जिला, जो कि रायपुर से अलग होकर बना है ये जिला बाद में। अगला है आपका क्वेश्चन की कोरबा किस नदी के तट पर बसा है? कोरबा जो जिला है वो किस नदी के तट पर बसा है? और कोरबा जिला आप देखेंगे छत्तीसगढ़ के मैप में यहाँ पर, तो यहाँ पर बसा है कोरबा जिला। और खारून नदी पहला ऑप्शन में दिया हुआ है, दूसरा में अरपा नदी, तीसरा में शिवनाथ नदी, हसदेव नदी। शिवनाथ नदी कहाँ बहता है? शिवनाथ नदी यहाँ बहता है। हसदेव नदी कहाँ बहता है? तो हसदेव नदी यहाँ बहता है। खारून नदी कहाँ बहता है? खारून नदी यहाँ बहता है। अरपा कहाँ बहता है? तो अरपा भी यहाँ बहता है। तो ये हसदेव नदी के तट पर है। डी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। अगला है पंडित रविशंकर गंगरेल बांध किस जिले में है? पंडित रविशंकर गंगरेल बांध किस जिले में है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, कोरबा, धमतरी, बिलासपुर, रायगढ़। और ये जो चार जिला दिया हुआ है चारों में कोई ना कोई जलप्रपात, सॉरी कोई ना कोई जो है बांध है, कोरबा में, धमतरी में, बिलासपुर में, रायगढ़ में। जो गंगरेल बांध है ये कहाँ है? तो ये है धमतरी में। ठीक है दोस्त, तो इतना ही रखते हैं। अगला आपका बीसवां प्रश्न है, लास्ट प्रश्न। और लास्ट प्रश्न शायद मैं टाइप नहीं कर पाया हूँ, लगता है उन्नीस प्रश्न तक टाइप हुआ है, लास्ट प्रश्न टाइप नहीं हो पाया दोस्त। आप लास्ट प्रश्न में इसे देख सकते हैं। बीसवें प्रश्न की खल्लारी माता मंदिर किस जिले में है? खल्लारी माता का मंदिर किस जिले में है? ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ के जाता हूँ, आप इसका सही आंसर बिल्कुल कमेंट करेंगे, ए बी सी डी जो भी आंसर है। तो जय श्री राम दोस्त, छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती 6000 जो निकाला गया है उसके लिए आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। इसके लिए इसके अलावा सीजी व्यापम के एग्जाम कई सारे होने हैं तो उसके लिए भी बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आपका। तो जय हिंद।